प्रेज द लॉर्ड, बोलो यीशु मसीह की जय। मेरे प्रियो, मैं एक और बार इस नए वीडियो में बहुत खुशी के साथ आप सबको स्वागत करता हूँ। आप सबका स्वागत है। तो आइए आज भी हम प्रभु का एक वचन को ध्यान करेंगे। यीशु मसीह कलवारी क्रूस पर जो सात वाणियाँ बताई, उसमें आज हम तीसरी वाणी को आज हम लोग ध्यान करेंगे। पहली वाणी तो आप जानते होंगे, मैं, मैं, मैं इस चैनल में वीडियो भी बना दिया हूँ। अगर आप नहीं देखा है, नहीं सुना है तो कृपया मैं आई बटन में दे दूँगा, कृपया इस वीडियो को आप देख लीजिएगा पहली वाणी। और दूसरी वाणी भी हम बताया है और ये तीसरी वाणी है। आप और भी डिटेल में जाकर आप देख सकते हैं वो एक और दो वाणी को। तो आज हम प्रभु जो क्रूस पर बताए तीसरी वाणी को आज हम लोग ध्यान करने वाले हैं। तो कृपया अपना समय, कीमती समय निकाल कर कृपया थोड़ी देर बैठ जाइए, प्रभु के वचनों को सुनिए। कुछ ना कुछ प्रभु कुछ नई बातें हमें सिखाएंगे। कई बार आप इस वचन को सुने हैं और ध्यान किए हैं, कलीसिया में सुने हैं और कभी-कभी आप प्रचार भी किए होंगे कलीसिया में, है ना? आप में कुछ लोग प्रचार भी किए होंगे। तो आज भी हम कुछ सीखेंगे, शायद प्रभु और कुछ नई बातें शायद हम हमें आज सिखा सकते हैं। तो प्रियो, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, प्रेस कर लीजिए। हो सके तो अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर सकते हैं ताकि और बहुतों तक प्रभु का ये वचन पहुंच सके। तो आइए इस वचन को हम लोग ध्यान करेंगे। अगर आपके पास बाइबल है तो निकाल लीजिएगा यूहन्ना 19 अध्याय उसका 26 और 27 वचन, John chapter 19 verses from 26 and 27। जब यीशु ने अपनी माता और उस चेले को जिससे वह प्रेम रखता था पास खड़े देखा तो अपनी माता से कहा, हे नारी, देख यह तेरा पुत्र है। तब उसने चेले से कहा, यह तेरी माता है। और उसी समय से वह चेला उसे अपने घर ले गया। हालेलुया। मेरे प्रियो, हम पहली वाणी देखते हैं यीशु मसीह लोगों को क्षमा कर रहे हैं। और दूसरी वाणी, जो दो डाकू लोग उसके बगल में दाहिने बाएं जो टांगे टांगे गए थे यीशु के साथ, प्रभु उनके प्रति दया दिखा रहा है और उनको उस आखिरी समय में भी बचाना चाह रहा है।
एक चेला, एक डाकू को प्रभु ने बचा लिया जब उसने पश्चाताप किया और अपनी गलती को माना और यीशु से विनती किया कि जब तू अपने राज्य में, राज्य में होकर आए तो मुझे याद कर लेना। तो यीशु मसीह उसका मन फिराव को देखा और उसका मन फिराव के हृदय को देखकर यीशु उसी घड़ी उसी दिन उसको बचा लिया और कहा तो आज ही मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा। हालेलुया। मेरे प्रियो, यीशु मसीह उस क्रूस के ऊपर टंग, टंगे हुए थे, तब भी वो दूसरों के प्रति, दूसरों के प्रति अपना प्रेम दिखा रहा है। दूसरों के प्रति वो कितना ख्याल रखता है वो, वो हमें, आ, देखने को देखने के लिए मिलता है। पहले लोगों को क्षमा कर रहा है, अ, क्षमा के लिए प्रार्थना कर रहा है, और दूसरी वाणी, अ, उसके साथ जो डाकू लोग, अ, ट-, क्रूस पर टंगे हुए थे उनको बचा रहा है। एक डाकू को प्रभु ने बचा लिया जब उसने मन फिराया। और तीसरी बात, यहाँ अपनी माँ, अपनी माँ का ख्याल रख रहा है, अपना माँ के बारे में सोच रहा है। Praise the Lord. मेरे प्रियो, एक बात हमें सोचना है, जब आपको और मुझको, जब हम दुखित रहते हैं तब, अ, क्या हम, अ, उस दुख के समय में हम दूसरों की चिंता, अ, करते हैं? जब हम दु-, दुख में होकर गुजरते हैं, क्या उस समय हम दूसरों की चि-, सोच, दूसरों के बारे में चिंता करते हैं या दूसरों के बारे में कभी सोचते हैं, दूसरों के भलाई के बारे में? अब हम, हम, हम बोलेंगे हमारा ही नहीं हो पा रहा है, हम ही इतना कष्ट में होकर गुजर रहे हैं, हमारे लिए इतना कष्ट है, हम दूसरों के बारे में क्या सोचेंगे। लेकिन प्रियो, यीशु मसीह हम यहाँ पर देख रहे हैं, वो क्रूस पर टंगे हुए थे, तब भी वो दूसरों के बारे में सोच रहा है। Hallelujah, praise the Lord. कितना, आ, दयालु है वो, अपने बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहा है, वो दूसरों के बारे में सोच रहा है, दूसरों का ख्याल रख रहा है, दूसरों से प्रेम प्रकट कर रहा है। और यहाँ पर हम देख रहे हैं यीशु मसीह अपनी माँ, अपना माँ का ख्याल रख रहा है। यह यीशु मसीह ही सबसे पहला बेटा है मरियम से जो पैदा हुए। यीशु मसीह के बाद और भी भाई लोग पैदा हुए, लेकिन सबसे पहले यीशु मसीह पैदा हुए। और यहूदी कलाचार है ना, यहूदी कल्चर में तीस साल तक बच्चे बेटा माँ बाप का, माँ बाप के साथ घर में रहेंगे, माँ बाप के साथ ही रहेंगे, घर का काम करेंगे, सारी काम, सारा काम करेंगे। और तीस साल के बाद ही वो एक जिम्मेदारी लेकर घर से बाहर निकल सकते हैं। तीस साल तक अपने घर में ही रहना है, यानी माँ बाप का हेल्प करते हैं, माँ बाप के साथ रहना है। लेकिन तीस साल के बाद ही वो घर का पूरा जिम्मेदारी ले सकते हैं और एक जिम्मेदारी के साथ घर के बाहर निकल सकते हैं।
और यीशु मसीह तीस साल के बाद ही वो मिनिस्ट्री शुरुआत किया, घर से बाहर निकलकर सेवकाई की शुरुआत की। तीस साल तक वो अपने मम्मी पापा के पास रहे होंगे और प्रभु का वचन पढ़े, पढ़ रहे होंगे और माँ बाप का माँ बाप का बात मानते हुए माँ बाप माँ बाप के साथ रहते थे। और ये तीस साल के बाद ही वो सेवकाई शुरुआत किए, जिस मकसद के लिए इस दुनिया में आए थे, जिस काम के लिए इस दुनिया में आए थे, वो काम का प्रारंभ कर दिया। हालेलुया। देखिए, यीशु मसीह पैदा होने के बाद ही उसके भाई लोग पैदा हुए, तो सबसे बड़े यीशु मसीह। तो तीस साल के बाद ही यीशु मसीह जिम्मेदारी लिया। और जब यीशु मसीह कलवारी क्रूस पर टंगे हुए थे तो उनके भाई लोग तब तक वो तीस साल तीस साल के नहीं हुए होंगे, क्योंकि यीशु ही सबसे बड़ा है। और यीशु के बाद ही जो भाई लोग पैदा हुए वो यीशु से छोटे हैं। उनका उस समय यीशु जब क्रूस पर टंगे हुए थे उस समय उनका तीस साल उम्र पूरी नहीं हुई होगी। इसीलिए यीशु मसीह को अभी देखिए, एक बड़ा बेटा होने के मतलब एक बड़ा बेटा बेटा है यीशु मसीह, माँ का जो जिम्मेदारी उसको है और घर का जिम्मेदारी उनको है। मरियम का पति यूसुफ उस समय नहीं थे, वो गुजर गुजर गए थे और मरियम विधवा थी। और यीशु मसीह घर का पूरा जिम्मेदारी लेने के कारण माँ का ख्याल यीशु मसीह को रखना था। माँ का जिम्मेदारी यीशु मसीह के ऊपर थी। जब यीशु मसीह कलवारी क्रूस पर टंगे हुए थे, कुछ ही समय के बाद यीशु मसीह इस दुनिया को छोड़ के चले जाएंगे। अभी माँ का जिम्मेदार कौन लेगा, माँ का ख्याल कौन रखेगा? अभी उसके भाई लोग तो तीस साल के नहीं थे, वो तीस साल होने तक, वो जिम्मेदार के एक पोजीशन में आने तक किस एक, एक किन्हीं का, किसी न किसी को जिम्मेदारी दे के जाना था, जाना था यीशु मसीह को। इसीलिए यीशु मसीह यूहान, यूहन्ना को चुना और यूहन्ना को एक बड़ी जिम्मेदारी दे के जा रहे हैं। मरियम से कहते हैं यीशु मसीह, हे नारी देख यह तेरा पुत्र है। और यो चेला को देख के, यूहन्ना को देखकर कहा, यह तेरी माता है। और उसी दिन से यूहन्ना मरियम को अपने साथ अपने घर में लेके गया और उनका ख्याल रखा। लेकिन देखिए बाद में भी हम देखते हैं यूहन्ना एक ही जगह में नहीं रहे, नहीं थे। कुछ समय यरूशलेम में थे, कुछ उसके बाद कुछ समय एफेसस में थे, उसके बाद पतमोस महाद्वीप में उनको वहाँ पर बंदी बनाकर डाल दिए थे। ऐसे कई जगह यूहन्ना को घूमना पड़ा। देखिए बाइबल में भी हम देखते हैं यरूशलेम में जब सताव आता है, प्रेरितों के काम आठ अध्याय में हम देखते हैं पहला वचन में, उसी दिन यरूशलेम की कलीसिया पर बड़ा उपद्रव आरंभ हुआ और प्रेरितों को छोड़ सब के सब यहूदिया और समरिया देशों में तितर बितर हो गए। मेरे प्रियो, यहाँ पर जब बड़ा उपद्रव आया, एक बड़ा सताव आया, तो प्रेरितों को छोड़ सब के सब यहूदिया और समरिया देशों में तितर बितर हो गए। उसका मतलब मरियम भी, आ, यीशु मसीह की माँ मरियम भी वहाँ से वो गई होगी, क्योंकि प्रेरित, प्रेरित लोग मात्र, केवल प्रेरित लोग यरूशलेम में रहे, बाकी सभी के सभी बाहर चले गए, भाग गए, सब के सब यहूदिया और समरिया देशों में तितर बितर हो गए। और मरियम भी वहां गई होगी, क्योंकि जब यूहन्ना अलग-अलग जगह यूहन्ना को जाना पड़ा तो सब जगह में शायद वो मरियम को लेके नहीं गए होंगे, क्योंकि यूहन्ना बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी, बहुत दूर-दूर जाना था। देखिए उसको पत-, पतमोस द्वीप में डाल दिया, कुछ समय वो इफिसुस में था, कुछ समय यरूशलेम में, अलग-अलग जगह जाना पड़ा। आ, उसके बाद यीशु मसीह के पुनरुत्थान के बाद उसके भाई लोग या, याकूब, यूदा, यो, योसे और सिमोन, वो यीशु मसीह को ग्रहण किया, क्योंकि ये यीशु मसीह पुनरुत्थान से पहले क्रूस पर जाने तक उन्हों-, उन्होंने यीशु मसीह पर विश्वास नहीं किया था, लेकिन यीशु मसीह के पुनरुत्थान के बाद उसके भाई लोग भी यीशु मसीह पर विश्वास किया। याकूब, यूदा, बाइबल में भी उन्होंने पत्र लिखे हैं, परमेश्वर पर विश्वास किया। उसके बाद वो जरूर मरियम का ख्याल रखे, रखे होंगे। तो यूहन्ना कुछ समय, यानी यीशु मसीह के बाकी भाई लोग तीस साल पूरा होने के लिए कुछ समय बाकी था, इसीलिए यूहन्ना पर यीशु मसीह यूहन्ना को माँ का ख्याल रखने का जिम्मेदारी देके जाते हैं। हालेलुया। मेरे प्रियो, यीशु मसीह यूहन्ना को क्यों वो जिम्मेदारी दिया? क्योंकि यूहन्ना उस समय यीशु के पास मौजूद थे। जब यीशु मसीह क्रूस के ऊपर टंगा हुआ था, वहां पर यूहन्ना भी मौजूद थे। बाकी आ, चेले लोग वहां से भाग गए थे, शायद भीड़ में छुपे होंगे और दूसरी जगह होंगे, लेकिन एक प्रभु का चेला निडर, निडर होकर हिम्मत के साथ, और वो नहीं डरा, निडर होकर हिम्मत के साथ यीशु मसीह के पास खड़ा था। बगल में मरियम भी खड़ी थी।
और उस समय और, और एक बात, यूहन्ना यीशु मसीह को बहुत, यीशु मसीह के बहुत करीब रहता था, बिलवर्ड था, यीशु मसीह के लिए बहुत बिलवर्ड था, बहुत करीब था और यीशु मसीह उसके बारे में अच्छा से जानते थे, इसीलिए और वो तीस साल भी पूरा किया हुआ था, आ, तो यीशु मसीह उसको चुना और मरियम का देखभाल करने का जिम्मेदारी उसको दिया। अपने बाकी भाई लोगों को उस समय क्यों नहीं दिया वो जिम्मेदारी? क्योंकि यहूदियों का कलाचार था तीस साल तक वो जिम्मेदारी नहीं लेते हैं, माँ बाप के साथ रहेंगे और तीस साल के बाद ही वो घर का जिम्मेदारी और जो भी उनको सौंपा गया है उसका जिम्मेदारी वो लेते हैं। और उस समय उसके बाकी भाई लोगों का उम्र तीस साल नहीं हुई होगी, इसीलिए वो आ, अपने चेला यूहन्ना को दिया। और बाद में हम देखते हैं यूहन्ना यरूशलेम में कभी आ, कुछ समय एफेसस में, उसके बाद पतमोस महाद्वीप में उसको आ, रखा गया। ऐसे जगह जगह वो जाना पड़ा, इसलिए हर जगह पे वो आ, मरियम, मरियम को लेके नहीं गया होगा। और यीशु मसीह आ, कुछ समय के लिए उनको जिम्मेदारी दिया था, क्योंकि उसके बाकी भाई लोग तीस साल पूरा होने तक, जब उनका तीस साल पूरा हो गया, याकूब यूदा उनका तीस साल पूरा हो गया, उसके बाद जरूर वो अपने माँ मरियम का, मरियम का ख्याल रखे होंगे। लंबा समय तक मरियम यूहन्ना के पास शायद नहीं रही होगी, क्योंकि यूहन्ना को बहुत दूर दूर जाना पड़ा और वो सब जगह ये मरियम, मरियम को लेके नहीं गया होगा। इसीलिए बाद में ज़रूर यीशु मसीह के बाकी भाई लोग, मरियम के बा, बाकी बेटे लोग ज़रूर मरियम का ख्याल रखे होंगे। यहाँ मेन खास बात जो हम आज ध्यान करने जा रहे हैं, यीशु मसीह अपना जिम्मेदारी सही से निभाया। क्रूस के ऊपर टंगे हुए, टंगे थे तो भी फिर भी वो अपना माँ का, माँ के ऊपर जो प्रेम है उसको दर्शा रहा है। माँ का जो माँ को जो, जो जिम्मेदार बेटा जो माँ के लिए करना है, जो माँ का ख्याल रखना है, वो उस काम को पूरा कर रहा है। अपने जाने के बावजूद भी वो बेटा का जिम्मेदारी, माँ का ख्याल रखने का जिम्मेदारी अपना दास यूहन्ना को देके जा रहा है। मेरे प्रियो, इतना दयालु परमेश्वर, दूसरों के प्रति ख्याल रखने वाला परमेश्वर, अपनी जिम्मेदारी को सही रीति से, ठीक रीति से पूरा किया परमेश्वर। अपना दुख के समय में भी वो अपनी जिम्मेदारी को नहीं भूला, अपना माँ को, अपनी माँ को नहीं भूला। मेरे प्रियो, वो अपनी जिम्मेदारी को सही रीति से निभाया, दूसरों के प्रति प्रेम दिखाया।
वैसे जो प्रभु हमें जिम्मेदारी दिया है ना, हम भी उसको सही रीति से निभाना है। परमेश्वर हमसे प्रेम करके, हम पर भरोसा रख हमें कुछ खास जिम्मेदारी दिया है, उसको हमें भी निभाना होगा, बीच में छोड़ के नहीं जाना है। मेरे प्रियो, आपके माँ-बाप आपसे बहुत प्रेम करते हैं, आपका बहुत ख्याल रखते हैं, बचपन से लेकर आप बड़े होने तक, शादी करने तक आपका ख्याल रखते हैं, देखभाल करते हैं, आपकी ज़रूरतों को देते हैं, पूरा करते हैं। क्या आप उनका जिम्मेदार ले रहे हैं? क्या आप उनकी जिम्मेदारी ले रहे हैं? क्या आप उनका देखभाल कर रहे हैं? क्या आप उनसे प्रेम कर रहे हैं? या क्या आप उन्हें वृद्धाश्रम में डाल के आ रहे हैं? आपको पालन पोषण किया, बढ़ाया, फिर आगे आ, नौकरी दिलवाया, शादी करवाया, आपका फैमिली सेटल हो गया, इसके बाद आप क्या कर रहे हैं माँ बाप को? अभी तक प्रभु अभी अभी तक अभी तक माँ बाप आपका ख्याल रखा है, और जब यह आपकी जिम्मेदारी है, जब यह आपका फर्ज बनता है कि आप अभी अपने माँ बाप का ख्याल रखना है, क्योंकि वो बूढ़े हो गए हैं, अभी वो चल नहीं सकते हैं, वो घूम नहीं सकते हैं, वो बहुत वृद्ध हो गए हैं, उनका उम्र हो चुकी है, अभी वो उनको आपकी ज़रूरत है, आपकी सहायता की ज़रूरत है, आपका प्रेम, आपका देखभाल की ज़रूरत है। इस समय आप क्या कर रहे हैं? क्या आप अपनी जॉब में बिजी हैं? क्या अपने काम में आप व्यस्त हैं? क्या आपके पास थोड़ा समय नहीं है कि अपने माँ बाप का ख्याल रखें? कई जगह हम देखते हैं ओल्ड एज होम में डाल के आ जाते हैं माँ बाप को, या फिर किसी नौकर को लाकर घर पे रख के उनका देखभाल करने के लिए उनका तनख्वाह देते हैं और माँ बाप का ख्याल रखने के लिए बोल के चले जाते हैं। क्या आप इतना व्यस्त हो गए? क्या आपके मम्मी पापा आपके आपका इतना ख्याल नहीं रखा? वो इतना बिजी होने के बावजूद भी वो अपना वो आपका ख्याल रखा, आपसे प्रेम किया, और आप अभी उनका उनको प्रेम नहीं कर रहे, उनका देखभाल नहीं कर रहे। ये कौन सी बात है? क्या ये न्याय है? नहीं मेरे प्रियो, आपको प्रभु जिम्मेदारी दिया है, आपका माँ बाप को देखभाल करने का जिम्मेदारी प्रभु आपको दिया है, कई सारी जिम्मेदारी दिया है, मैं एक नहीं बता रहा हूँ, कई सारी जिम्मेदारियां दिया है, उसको आप क्या आप निभा रहे हैं? और खास करके यहाँ पर बात आती है, यीशु मसीह अपना माँ का जिम्मे माँ के माँ के ऊपर जिम्मेदार था, मतलब माँ का ख्याल रखने रखने वाला था, घर का सबसे बड़ा बेटा था, और माँ का, क्योंकि आ, मरियम विधवा थी और सारी जिम्मेदारियां यीशु मसीह पर थी, उनका देखभाल करना, और वो उस जिम्मेदारी को उसके जाते समय यूहन्ना को सौंप के गया, क्योंकि वो उनसे वो, वो मरियम से बहुत प्रेम करता था।
मेरे प्रियो, इससे हमें सीखने के लिए मिलता है। क्या आप अपने माँ बाप का माँ बाप का ख्याल रख रहे हैं? जरूर रखना चाहिए। यीशु मसीह बहुत दर्द महसूस कर रहा था, बहुत कठिन कठिन समय था यीशु मसीह के लिए। क्रूस के ऊपर सारा लहू बह रहा था, बहुत दर्द हो रहा था, कई खाली जगह नहीं बचा था। इतना दर्दनाक परिस्थिति में भी जो सामने खड़ी थी अपनी माँ को देखकर उसको तरस आया, अपने माँ को प्रेम किया और अपने माँ का देखभाल करने का जिम्मेदारी यूहन्ना को सौंप के जा रहे हैं। क्या आप अपने माँ बाप को प्रेम कर रहे हैं? जो आप घर का जो जिम्मेदार व्यक्ति होकर क्या आप अपने घर के लोगों की, अपने माँ बाप का रक्षा कर रहे हैं, उनको प्रेम दिखा रहे हैं, उनका देखभाल कर रहे हैं? अगर नहीं तो अभी से मन फिरा लीजिए, अभी से माँ बाप का देखभाल करना शुरू कीजिए, माँ बाप से प्रेम दिखाइए। वो अभी तक आपका देखभाल किया, अभी वो उम्र हो गया है, अभी उनको आपकी ज़रूरत है, आपका प्रेम की ज़रूरत है, आपका ख्याल रखने का, आपका देखभाल की ज़रूरत है उनके लिए। कृपया उन्हें ओल्ड ओल्ड एज होम में न डालिए, आप खुद उनका देखभाल कीजिए। उन अंतिम दिनों में माँ बाप आपसे आ, आ, मतलब आपका प्रेम देखना चाहते हैं, आप उनका ख्याल रखना वो देखना चाहते हैं। इसलिए मेरे प्रियो, माँ बाप को मत भूलिए। आप जिम्मेदार, माँ बाप के लिए आप जिम्मेदार हैं, उनका देखभाल करना आपकी जिम्मेदारी है, उनको प्रेम करना, उनका ख्याल रखना ये हमारा आपका फ़र्ज़ है। इसलिए हम हमें जो प्रभु जिम्मेदारियां दिया हैं उसको हम सही से सही से निभाए। प्रभु आप सबको इस वचन के द्वारा आशीष करे। मैं उम्मीद करता हूँ कि प्रभु आपके साथ बात किए हैं। आप सबको, हम सबको प्रभु मदद करे कि जो जिम्मेदारियां प्रभु हमको दिया है हम उनको ठीक रीति से निभाए और ख़ास करके माँ बाप को प्रेम करें, उनका देखभाल करें, उनका आखिरी सांस तक हम उनसे प्रेम करें, उनका ख्याल रखें। प्रभु आप सबको बहुत ऐसे आशीष करें। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, धन्यवाद करते हैं इस समय के लिए। पिता, जो भी मेरे भाई बहन इस वचन को सुना है उन सबों को ब्लेस करना। आप प्रभु जी जैसे आप अपनी जिम्मेदारी निभाए, माँ को प्रेम किया, देखभाल किया, वैसे प्रभु जी हमें भी सहायता कर, हम भी हमारे माँ बाप का देखभाल करें, उनसे प्रेम करें, उनके आखिरी सांस तक उनको हम उनका ख्याल रखने के लिए और जो भी आप हमें जिम्मेदारी दिया है हम उसको निभाने के लिए सहायता कर। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रभु आप सबों को बहुत ऐसे आशीष करे। God bless you.